जौलामुखी पुलिस ने लुथान पंचायत के सुंधगल में व्यास नदी किनारे से एक अधेड उमर के व्यक्तिका शब रामत किया हैं। कोई शब पानी में हैं। इसके वाद जौलामुखी पुलिस को सूचना दी गई। रामलोक धुनोटिया ने मृतक को पहचान लिया। प्रधान रामलोक ने बताया कि उक्ताधेड गुंबर का स्थाई निवासी है। मृतक की पहचान रामलाल पुतर गौनसा राम निवासी गुंबर के रूप में हुई है। तो पुलिस विवाग ने हमने फौन किया तो हमने जाते मौकर पर देखा तो इसकी पहचान जो ही है वो रामलाल इसको तरसरी गौनसा राम करूब में हुई है। जानकारी के अनुसार मृतक का एक वेटा वो एक वेटी हैं। पतनी की मृत्यों हो चुकी हैं। और अधेड आंशिक रूप से परिशान रहता था। पेंटर का कारे करता था। और छे दिन पहले घुमर से अपनी बहन के घर गया था। बहन के घर से वी दो दिन पहले बापिस आया। लेकिन अपने घर बापिस नहीं पहुंचा। फिलहाल पुलिस मामले की चानवीन कर रही है। प्याइल टीबी के लिए जौला मुखी से पंकर शर्मा की रिपोर्ट।